साल 2023 कंप्लीट प्रोडक्शन देने वाला हूँ। इस साल में कौन कौन सी घटनाएँ होंगी और किस प्रकार से आपका आने वाला साल होने वाला है, यानी जो साल चल रहा है, दो साल 2023 स्टार्ट हो चुका है। काफ़ी लोगों का कमेंट्स मिला है, काफ़ी लोगों का मैसेज आया है कि इस साल किसी भी प्रकार का कोई प्रोडक्शन हमने नहीं दिया है 2023 के ऊपर। तो यह वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में कंप्लीट प्रोडक्शन होने वाला है, पूरी भविष्यवाणी आपको देखने को मिलेगी क्या क्या साल 2023 में घटित होने वाली है। आप अक्षरशः इस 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 वीडियो को नोट करिएगा, इसमें जो प्रोडक्शंस होंगे उसको नोट करिएगा। इस वर्ष राजा मंत्री एवं राजा बुध एवं मंत्री शुक्र हैं। वर्ष लग्न के विचार से लग्नेश अष्टम भाव में है। वर्ष का राजा बुध शनि से दृष्टि है। इस ग्रह स्थिति के अनुसार उग्रवाद व आतंकवाद ताकतें विश्व भर में भूभाग में फैलकर वाहन दुर्घटनाएँ, विस्फोटक से जनधन की हानि करेंगे। श्रेष्ठ मंगल का अष्टम में होना अनेक राष्ट्र सीमाओं पर सैन्य संघर्ष अथवा युद्ध जैसे वातावरण रहेगा। ब्रिटेन, फ्रांस, बेल्जियम, अफ्रीका, ये अरब, ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, रूस, इजराइल तथा भारत के भूभाग पर युद्धादि बादलों की छाया के बादल मंडराते रहेंगे। विरोधी दल का वर्चस्व बढ़ेगा। इस वर्ष के राजा बुध नपुंसक, मंत्री दैत्य गुरु शुक्र हैं। इससे अनेक राष्ट्राधिकारी एकत्रित होकर विरोध करेंगे। गुरु पंचमेश पंचमध्य पंचमस्थ हैं। शनि में मंगल का नौ पंचम योग से भारत की राजनीति में विशेष कानून व्यवस्था लागू होने से विपक्षी वर्ग में तोड़फोड़ की नीति अपनाकर सत्तारूढ़ दलों की नीतियों का नकारेंगे। यहाँ पर आप समझने वाली बात यह है, कोई विशेष कानून की बात कही गई है जो कि इस साल लागू होने वाला है, या फिर हो सकता है कि इस साल आपको विशेष कानून लागू होते हुए देश में देखने को मिलेगा। इस विशेष कानून में आपके जो कानून काफ़ी लंबे समय से पेंडिंग में है, जैसे कि भारत के लिए अगर बात की जाए तो यूनिफॉर्म सिविल कोड हो गया, जनसंख्या नियंत्रण कानून हो गया, या अन्य किसी प्रकार के जो कानून जो काफ़ी लंबे समय से चले आ रहे हैं, जिसका चर्चा पर चर्चा होता रहा है, वो हो सकता है लागू हो जाए। इसका ज़बरदस्त विरोध किया जाएगा पूरे देश में विपक्ष के जरिए। वो तोड़फोड़ की नीति अपनाकर सत्तारूढ़ दल की नीतियों को नकारेंगे। भारत के साथ अन्य बहुत से देश व्यापार संबंध बनाने के उत्सुक होंगे। भारत सर्वतोमुखी प्रगति की ओर बढ़ेगा। अमेरिका आदि देश महाशक्ति के रूप में उभर रहे हैं तो भारत को कमजोर करने की नीति अपनाएंगे। यह बात सोचने में सुनने में आपको थोड़ा अटपटांग जरूर लग रहा होगा कि अमेरिका जो है भारत को कमज़ोर करने के लिए प्रयास करेगा, तो यह बात बिल्कुल सही है। आने वाले समय आपको देखने को मिलेगा किस प्रकार से अमेरिका जो है भारत के खिलाफ षड्यंत्र करेगा, कभी भी नहीं चाहेगा कि वह एक विश्व पटल पर उभरे।
पश्चिमी प्रांतों के देशों में राजनीतिक संकट गहराएँगे। कहीं भयावह, भयानक विस्फोट वातावरण से आंतरिक अशांति बनेगी। प्रमुख देशों में भी युद्धमय वातावरण बनेगा। अमेरिका, रूस, जर्मनी एवं मुस्लिम राष्ट्रों में प्रकृति प्रकोप का जनधन हानि होगी। दक्षिण में कहीं शासन सत्ता में परिवर्तन के आसार बनेंगे। चीन एवं भारत में मुठभेड़ की स्थिति बनेगी। व्यापार की स्थिति में गिरावट आएगी। मूल्य वृद्धि से जनाक्रोश बढ़ेगा। यह वर्ष मुस्लिम राष्ट्रों के लिए भयदायक रहेगा। वर्तमान वर्ष में दो श्रवण का फलादेश इस प्रकार है। दो श्रवण मास में अधिमास होने का दुर्भिक्ष, अल्पवर्षा तथा भय की स्थिति उत्पन्न होती है। लोभ की बुद्धि पाप युक्त हो जाती है। शासन क्रूर व्यक्तियों द्वारा कुबुद्धि से संचालित होती है। आतंकवादी हरकतें का भय रहेगा। भारत में इसका असर ज़्यादा दिखाई देगा। अग्निकांड, विस्फोट आदि से जनता में भय रहेगा। चीन, जापान, रूस, तिब्बत, वर्मा आदि राष्ट्रों में भूकंप आदि प्राकृतिक प्रकोप से जनधन की हानि का योग है। राजनीतिक दलों में विशेष तोड़फोड़ होगा। प्रधान नेता को कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ेगा, यानी जो भी प्रधान नेता रहेगा किसी भी विभाग या किसी भी क्षेत्र में कोई प्रधान नेता, उसको प्रधान मतलब जो व्यक्ति प्रधान रहेगा उसके लिए इस समय काल में यानी सन 2023 थोड़ा पीड़ादायक रहेगा। यान दुर्घटना में जनधन का नुकसान होने का योग है। अभी आपने देखा कि नेपाल में हाल ही में यान दुर्घटना हुआ है, यानी विमान की बात कही गई है, हुआ है, और इस तरह से घटनाएँ आपको साल 2023 में कई तो देखने को मिल सकती हैं। भारत की शासन सत्ता में समक्ष विषम समस्याएँ उपस्थित होंगी, लेकिन शांति के साथ सफलता मिल जाएगी। विश्व व्यापार में परिवर्तन बनकर सुधार होने की प्रक्रिया शुरू होगी। देश के अनेक प्रांतों में ठगी, लूट, चोरी, डाका आदि घटनाओं में प्रजा का में भय की वृद्धि होगी। दक्षिण प्रांतों में चक्रवात, तूफान, उपद्रव से हानि होगी। सीमावर्ती क्षेत्रों में सैनिक गतिरोध होगा। विधा, विधानसभा आदि लोकतांत्रिक परिषदों में अनेक बौद्धिकतापूर्ण तर्क एवं वितर्क विवाद बनेगा। भारत के गुप्तचर व्यवस्था को चुस्त एवं दुरुस्त रहना होगा, अन्यथा अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर अनेक प्रकार के विस्फोटक से जनधन की हानि भी हो सकती है। ऐसा इस बात की बात की प्रबल संभावना है। थोड़े आगे बढ़ेंगे, साल के मध्य में पहुंचेंगे। बलात्कार की घटनाएँ दिन प्रतिदिन बढ़ेंगी। यवन राष्ट्रों, अफगानिस्तान, तुर्की, ईरान, इराक, चीन आदि राष्ट्रों में शासन विरोधी तत्वों में रक्तपात, उत्पाद एवं हिंसक घटनाओं में बढ़कर प्रजा में दहशत होगी। कहीं किसी प्रधान शासक अथवा महान पुरुष का निधन अथवा त्यागपत्र हो सकता है। पंजाब, भारत की बात की जाए तो पंजाब, राजस्थान, गुजरात तथा कश्मीर के सीमावर्ती क्षेत्रों में संघर्ष एवं जनता में भय की वृद्धि होगी। केंद्रीय सरकार को किसी महत्वपूर्ण निर्णय का स्वागत भी होगा। आने वाले समय में कोई महत्वपूर्ण इस प्रकार से डिसीजन लिया जाएगा केंद्र सरकार का, जिसका लोग स्वागत करेंगे। भारत में शिक्षण संस्थाओं तथा चिकित्सालय, कर्म, सरकारी कर्मचारियों तथा स्त्रियों के कल्याण हेतु कार्य होते रहेंगे।
संघर्षात्मक परिस्थितियाँ उत्पन्न होंगी। दक्षिण भारत भाग में प्राकृतिक आपदा घटित होगी। बालकों में ज्वरादि गंभीर रोग अथवा किसी स्पर्श जनित रोग का प्रकोप भी रहेगा। स्पर्श जनित का कहने का तात्पर्य है जो कि छुआछूत से होने वाला रोग हो, जैसे एक से दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफ़र हो सके, यानी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में स्थानांतरण हो रहा है, उस तरह का रोग जो है उसका भी प्रकोप हो सकता है, आपको देखने को मिल जाए। रेलवे तथा दूरसंचार विभाग में अनपेक्षित घटनाएँ घटेंगी। पूर्वी पश्चिमी देश में भूस्खलन तथा इमारत गिरने से जनधन में भारी क्षति होगी। सरकार द्वारा टैक्स में अनावश्यक वृद्धि भी हो सकती है। देश की अर्थव्यवस्था प्रभावित होगी। उत्तर पश्चिम भाग में कुछ उपद्रवकारी घटनाएँ घट सकती हैं। आर्थिक मुद्दे पर सरकार को लचीला रुख अपनाने की आवश्यकता है। विपक्ष अपना दबाव बनाने में सफल होगा। मध्य व पश्चिम भारत में अराजकता एवं प्राकृतिक आपदा से जनधन की हानि होगी। कहीं बम विस्फोट से हानि होगी। उत्तराखंड पर्वतीय भूभाग पर भारत उत्तर भारत में जल प्लाव से भयंकर जनधन हानि के संकेत मिलते हैं एवं सीमावर्ती क्षेत्रों में सैन्य संघर्ष तथा मुस्लिम राष्ट्र ईरान, इराक, अफ़गानिस्तान, तुर्की आदि में घरेलू हिंसा फसाद होकर शासकों को में चिंता बढ़ेंगी। पूर्वतीय प्रांतों पूर्वीय प्रांतों में सांप्रदायिक दंगों और जन आंदोलन बढ़ेंगे। ब्रिटेन, अमेरिका, रूस आदि शक्तिशाली देशों शक्तिशाली राष्ट्रों में आपसी खिंचाव रहेगा। चीन, अरब, जापान, अफ्रीका देश में जन आंदोलन एवं तनाव बढ़ेगा। दक्षिण प्रांतों में आपसी मतभेद बढ़कर जन बढ़कर भूकंप दक्षिण प्रांतों में आपसी मतभेद बढ़कर जनतंत्र में आक्रोश होगा। प्राकृतिक प्रकोप, भूकंप, समुद्री तूफान, अतिवृष्टि यानी अनावृष्टि की बात कही गई है, जिसमें से बर्फबारी आदि की जनधन की हानि के योग हैं। महाराष्ट्र, उड़ीसा एवं अन्य प्रांतों में अतिवर्षण में इससे दुर् दुर्भिक्ष की स्थिति बनेगी। कहीं दुर्घटना से जान माल का नुकसान एवं सीमा प्रांतों में पर शत्रु देश की गतिविधि से राष्ट्र के सैनिकों को सावधान रहना होगा। पश्चिमोत्तर प्रांतों में नवीन क्रांति का उदय होगा, होकर जन उपद्रव से शासकों में भय की वृद्धि होगी, विपक्ष बल सफल होगा। पर्वतीय प्रांतों में प्राकृतिक प्रकोप से जनधन की क्षति होने का योग है। भारत अपनी सीमा सुरक्षा स्वयं करेगा। फरवरी तथा दिसंबर महीने में अग्निकांड, अपघात, जनधन की हानि होगी। दक्षिणी पूर्वी क्षेत्रों में उपद्रव, उत्पात, प्राकृतिक घटनाएँ होंगी। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, पश्चिमोत्तर की जनता प्राकृतिक आपदा, अपराध वृद्धि में से परेशान होगी। उत्तरार्ध में कोई भयावह समुद्री घटना भी घट सकती है, ऐसा संभावना है। विदेश व्यापार में वृद्धि होगा। राहु गुरु की युक्ति से गर्मी धूप में तेजी होगी। मार्च से जून के बीच में भीषण गर्मी पड़ेगी।
उत्तर प्रदेश सहित उत्तराखंड तथा उत्तर भारत ताप लहरी की चपेट में रहेगा। उड़ीसा, उत्तर प्रदेश के अवध प्रांत में सामाजिक एवं धार्मिक समस्या उभर कर सामने आएगी। पाकिस्तान से लगने वाली अफगानिस्तान की सीमा पर अलकायदा व तालिबान की गतिविधियों में तेजी होंगी। आईएसआई की गतिविधियां अफगानिस्तान में पुनः अशांति का कारण बनेगी। नेताओं के आपसी तनाव होकर आंदोलन, विग्रह तथा तोड़फोड़ व हानि का कारण घटनाओं से जनता के आक्रोश व भय की वृद्धि होगी। देश की कई प्रांतीय सत्तारूढ़ पार्टियों में विघटन बनेगा। केंद्र सरकार के अथक परिश्रम से देश की स्थिति में काफी बदलाव आएगा। आयरलैंड, सूडान, बांग्लादेश, श्रीलंका, भारत, कश्मीर व चीन आदि राष्ट्रों में गुप्त प्रशिक्षण केंद्रों से जानकारी लेकर ध्वस्त करने का प्रयास करेंगे। पूर्वीय प्रांतों में भूकंप व भूस्खलन, अतिवृष्टि, तूफान आदि प्राकृतिक आपदा विशेष रहेगी। बर्मा, जापान, चीन, तिब्बत, भूटान आदि देशों में पर्वत विखंडन का योग है। मुस्लिम राष्ट्रों अरब, ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान में शासकों में आपसी मतांतर बढ़कर विग्रह बढ़ेगा। पर्वतीय प्रांतों में प्राकृतिक प्रकोपों से जनधन की क्षति होगी। देश के महान पुरुषों या प्रधान शासकों में कष्टप्रद रहेगा, रह सकता है। विकास कार्यों के प्रति नवीन व्यवस्था बनेगी। आयात निर्यात कार्यों में प्रगति बढ़ेगी। उत्तरांचल, महाराष्ट्र, आसाम, मणिपुर, जम्मू कश्मीर, उड़ीसा, कश्मीर, बिहार, छत्तीसगढ़ में आतंकी घटनाओं से जनहानि की होने के योग हैं। कुछ प्रांतों में प्राकृतिक आपदा से भयंकर जनधन हानि हो सकता है। अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिणी अमेरिका व श्रीलंका आदि दक्षिणी गोलार्ध में जन उपद्रव, कलह तथा शासकों में आपसी तनाव के वातावरण रहेगा। दक्षिणी पश्चिमी प्रांतों में प्राकृतिक भूकंप, तूफान व चक्रवात आदि घटनाओं से क्षति होंगी। विश्व के कुछ राष्ट्रों में भयंकर प्राकृतिक प्रकोप से हानि होगी। सीमा प्रांतों में युद्ध, जनधन की हानि हो के योग हैं। बम विस्फोट, वाहन दुर्घटना तथा धार्मिक एवं सांप्रदायिक फसादों की अधिकता रहेगी। ठगी, चोरी के उपद्रव से जन जीवन अस्त व्यस्त रहेगा। सीमावर्ती क्षेत्रों में सैनिक गतिरोध एवं देश के रक्षकों में विशेष जागृति रहेगी। मध्य वर्गीय व्यापारियों के लिए कष्टप्रद रहेगा। दक्षिण प्रांतों दक्षिणी प्रांतों में अनेक चक्रवात, तूफान, उपद्रवों से हानि हो सकती है। विश्व में कहीं अशांति, युद्ध भय, अग्निकांड से हानि, मुस्लिम देशों में जनसंहार, भूकंप आदि से अमेरिका, जापान आदि में हानि, कहीं भयंकर वर्षा से जनधन की हानि, ईशान कोण से कहीं सत्ता परिवर्तन के योग, राजनीतिक दलों में कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। यान दुर्घटना, वायुयान दुर्घटना, वाहन एक्सीडेंट से ज़्यादा लोगों की हानि हो सकती है। भारत की राजनीतिक में विशेष कानून व्यवस्था लागू होने से विपक्षी वर्ग तोड़फोड़ की नीति अपनाएगा, इसलिए भारत के शासन सत्ता को सावधान रहना चाहिए। पश्चिमी राष्ट्रों में कहीं भयंकर अशांति होगा, कहीं दुर्भिक्ष, कश्मीर से रोग भय एवं अशांति रहेगा। जापान, रूस, अमेरिका में भी अनेक प्रकार की समस्याएं पैदा होंगी। पाकिस्तान एवं किसी समृद्ध राष्ट्र के नायक को भारी परीक्षा की घड़ी से निकलना पड़ेगा। लेकिन भारत आदि देशों में धन धान्य समृद्धि एवं प्रगति का मार्ग प्रशस्त होगा। कुछ देशों में राजनीतिक में विशेष परिवर्तन का संकेत है। भारत और पाकिस्तान व अन्यत्र कहीं सीमा प्रांतों में सैनिकों की गतिविधि तेज रहेगी। कुछ राष्ट्रों, कुछ देशों में भयंकर युद्ध का भय व्याप्त रहेगा। चोरी ठगी घटनाएँ अधिक होंगी। कुछ देशों में राजनीतिक विशेष परिवर्तन के संकेत हैं। राजनीतिक उलटफेर बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश कहीं विशेष समस्याओं को लेकर गतिरोध पैदा होगी। कहीं मंत्रिमंडल परिवर्तन हो सकता है। महंगाई में बढ़ोतरी होगी, जिससे जनता में शासन के प्रति जो है अशांति बढ़ेगा। चीन, जापान, भूटान, नेपाल, बर्मा तथा पूर्वी प्रांतों में भूकंप अथवा तूफान आदि से जनधन के होने की संभावनाएं ज़्यादा हैं। चीन की उद्धतता के कारण विश्व युद्ध की संभावनाएं हैं। पाक भारत के बीच कश्मीर की समस्या का समाधान भारत देगा। इस बात को आप नोट कर लें। यहाँ पर ये जो है इसके समाधान जो है भारत करेगा। इस वर्ष का दो श्रावण अधिमास अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाक विभाजन के दुखदह त्रासदी के समान हो सकता है। सत्य से बड़ा कोई नहीं है। आने वाले समय में आपसी सूझबूझ एवं सदविश्वास के वातावरण में बहुत से राष्ट्र एक हो जाएंगे। सत्य ही सर्वोपरि होगा। तो ये थी साल 2023 की कुछ महत्वपूर्ण भविष्यवाणियाँ, जिसमें आपने पूरे साल की समरी जो है देख ली है। कोई भी आपके कमेंट्स होंगे वो ज़रूर हमको कमेंट बॉक्स में अगर आपके कोई प्रश्न होंगे तो वो दीजिएगा, समाधान दिया जाएगा। धन्यवाद।